भारतिय समूव, अदानी ग्रूप और वैश्विक राइट हेलिंग दिगगेच उबर भन्नीतिक साजेदारी में शामिल हो रहे हैं। इस सहयोग का लक्षे है। उबर के प्लेटफॉर्म पर इलेक्ट्रिक वाहन, ईवी, बेश करना, अदानी इलेक्ट्रिक कारों को खरीदने और ब्रांड बनाने की योजना बना रहा है, जिन्हें उबर के बेड़े में शामिल किया जाएगा। ये कदम दो हजार चालीस तक शून्यों सर्जन गतिशीलता मंच बनने के लिए उबर की प्रतिबधता के साथ संरेखित है। अदानी वन की पहुच बढ़ाना दो हजार बाइस में लॉंच किया गया। अदानी वन एक सुपर एप है जो फ्लाइट बुकिंग और हवायट दा सेवाओ जैसी विभिन सेवाओ प्रदान करता है। उबर की राइट हेलिंग सेवाओ को अदानी वन में एक इकरित करने का लक्षी उप्योग करता जुड़ाव बढ़ाना और सुपर एप की पहुच का विस्तार करना है। लाप भारत में EV अपनाने में तेजी लाना। ये साजेदारी भारत में इलेक्टरिक वाहनों को अपनाने में उल्लेखनिये रूप से तेजी ला सकती है, जो देश के स्वच उर्जा परिवर्तन लक्षयों में योगदान देगी। अदानी के EV पच्चेनक अविस्तार जबकि पहले से ही इलेक्ट्रिक कमर्शियल वाहनक्षित्र में मौचूद है ये साजेदारी अदानी को यात्री EV बजार में प्रवेश करने की अनुमती देती है अदानी वन के मूले प्रस्ताव को बढ़ाता है उबर को एक इकरित करने से अदानी वन में सुविधा और कार्यक्षमता की एक और परत जुड़ जाती है जिससे संभावित रूप से अधिक उप्योग करता आकरशित होते है आगे चर्चा के बिंदू, साजेदारी का विवरण जैसे कि शुरू किये जाने वाले ईवी की संख्या और शामिल निवेश अभी भी चर्चा में है आर्तिय परिवहन क्षेत्र और प्रतिसपर्धा परिद्रश्य पर इस सहयोग के दीवकालिक प्रभाव को अभी देखा जाना बाकी है ध्यान दे, यह आपके ब्लॉग पोस्ट के लिए केवल एक सुझाया गया धाचा है आप इसमें विवरन जोड़कर इसे और अधिक अनुकूलित कर सकते हैं जैसे विजूल अपील बढ़ाने के लिए छविया या इंफो ग्राफिक्स विबिन विश्टिकोनों को जोड़ने के लिए उद्योग के विशेशग्यों के उत्धरण पाठकों को अधिक जानने या अपने विचार साजा करने के लिए प्रोचसाहित करने के लिए एक कार्रवाई करने के लिए बुलावा कॉल टू एक्शन